जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल जो इस बार वैकेंसी आने वाली वो बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे और दो हज़ार तेईस में वैकेंसी आएगी, ये भी बात पूर्णतः सत्य है, ठीक है ना। वैकेंसी कितना लेट होती है अभी इस पर चर्चा बाद में करेंगे। आप आज को मैं सिलेक्शन प्रोसेस समझाता हूँ कि सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है। आवेदन से लेकर जब तक आपको वर्दी नहीं मिल जाती जब तक समझाऊंगा, अच्छे से लिख के समझाऊंगा, जिससे कि आप लोग अच्छे से समझो कि हाँ इस तरह से सिलेक्शन होता है, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों एक आपको आवेदन की तिथि मिल जाएगी। आवेदन की तिथि एक्सपेक्ट मैं कर रहा हूँ कि चलो आवेदन की तिथि में मान के चलता हूँ पंद्रह सितंबर, ये कंफर्म नहीं है लेकिन मैं कहते चल रहा हूँ कि पंद्रह सितंबर मानो आपके आवेदन हो गए, एस पी टी कर दो, ठीक है ना। पंद्रह सितंबर से आवेदन आपके स्टार्ट होंगे तो पंद्रह अक्टूबर तक चलेंगे, एक महीना आवेदन आपका चलता ही चलता है, ठीक है। ये आपका हो गया पहला पॉइंट। अब ये आवेदन तो आपके यहाँ पर हो गए, आवेदन तो इस एक महीना चलेंगे। क्या इस एक महीना से पहले आपको कागज अपने तैयार रखने पड़ेंगे, डॉक्यूमेंट्स, या फिर इस एक महीना के बीच में बनवाने पड़ेंगे या बनवा सकते हो? तो दोस्तों उसमें कुछ शर्तें होंगी कि भैया जो पंद्रह अक्टूबर लास्ट डेट है ना, इससे पहले पहले के डॉक्यूमेंट्स चाहिए। कुछ डॉक्यूमेंट्स पे वो बनाएंगे, अपने नियम बनाएंगे, जैसे कि ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट हो गया या ओ बी सी वाला जो आय जाति निर्माण जो भी हो गया, निवास और जाति जो नए मांगे जाते हैं, जो मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ। तो ये चीज़ आप लोग डॉक्यूमेंट्स अभी बनवा लो, एक अप्रैल के बाद के हो चल जाएंगे, ठीक है ना। अप्रैल बीत चुकी है, आप लोग आप बनवा लो, आप लोगों के सभी डॉक्यूमेंट्स सेफ रहेंगे जब तक भर्ती नहीं हो जाती पूरी कंप्लीट, ठीक है। अब दूसरे पॉइंट पढ़ते हैं दोस्तों। आवेदन तो हो गया दोस्तों, उसके बाद आपको मिलेगी दूसरे एग्जाम डेट, दूसरा मिलेगी आपके लिए एग्जाम डेट, ठीक है ना। अब एग्जाम डेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं हम लोग कि दिसंबर में मिल गई या दिसंबर के लास्ट या जनवरी के फर्स्ट वीक में मिल गई। मैं मान के चल रहा चलो जनवरी के फर्स्ट वीक में मिल गई, जैसे कि पिछली बार हुआ था जनवरी में आपके। अब अगर ये लोग देखो, अब यहाँ पर दो शर्तें बनती हैं। अगर ऑफलाइन परीक्षा हुई है तब भाई चलेगा सिर्फ दो दिन परीक्षा। अगर भाई ऑनलाइन यानी हाइब्रिड मोड पे हुई तो आप लोग सभी जान रहे हो दो दिन में परीक्षा नहीं हो सकती है। फिर आपकी परीक्षा तकरीबन पच्चीस दिन तो चलेगी चलेगी, बीस से पच्चीस दिन या एक महीना तक चलने वाली है ये परीक्षा फिर, क्योंकि हाई मोड हाइब्रिड मोड में जब भी परीक्षा होगी तो लंबी प्रक्रिया चलेगी, क्योंकि आप सभी को पता है कंप्यूटर पे जब परीक्षा होगी तो कंप्यूटर इतना ज़्यादा नहीं होता कि हर एक संस्थान पे कंप्यूटर उपलब्ध हो, ठीक है। तब ये चीज़ बनती है आपकी यहाँ पर आंकड़े, ठीक। एग्जाम डेट चलो मैं कह रहा किसी भी कारण कि कैसा भी एग्जाम हो, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन, किसी भी तरह से हो गया। जो चांस है हाइब्रिड मोड के हैं वो आप ऑफलाइन भी हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक। अब आपका एग्जाम हो गया, इसके बाद आपका तीसरा जो पॉइंट आता है दोस्तों वो आएगा आपके लिए आंसर की। आंसर की आप लोग आंसर की का वेट करोगे, फिर आंसर की में आप लोग अपने चेक करोगे नंबर की, आंसर की में आपके कितने मार्क्स हैं। और फिर आंसर की में किसी के सौ, किसी के पचास, किसी के डेढ़ सौ, जैसे भी आपके जैसे कि एक सौ बीस क्वेश्चन या एक सौ नंबर इनको मान के चलते हैं, एक सौ सत्तर नंबर, एक सौ नब्बे नंबर, दो सौ बीस नंबर, दो सौ चालीस नंबर, इस तरह से मानो आपके कई सारे बहन भाई होंगे, सबके अलग अलग नंबर्स आएंगे, ठीक है। अब आप लोगों के नंबर आएंगे, फिर एक्सपेक्टेड कट ऑफ, जैसा पेपर हुआ होगा ना उसको लेवल देखेंगे कि हाँ भैया इसका लेवल एग्जाम का ये है, और अधिकतर छात्रों से पूछेंगे कि आपके क्वेश्चन कितने सही हुए, सत्तर से अस्सी, अस्सी से नब्बे, या फिर नब्बे से सौ, या फिर सौ से एक सौ बीस।
तब आप लोग सभी लोग जवाब दोगे कि हाँ भैया मेरे इतने सही हुए, मेरे इतने, तो इसमें जितने परसेंटेज होंगे उसके हिसाब से डाटा कलेक्ट किया जाता है। फिर आपके लिए बताया जाएगा कि भैया इस तरह से आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाने वाली है, जैसे जनरल दो सौ बीस नंबर या दो सौ दस मान लो, या ओ बी सी है तो बड़ी भर्ती है तो कट ऑफ थोड़ी सी कम जाने के चांस है, लेकिन ज़्यादा दिनों बाद आ रही है इसलिए कट ऑफ थोड़ी हाई भी जाने के ज़्यादा चांस बढ़ रहे हैं, क्योंकि भाई पाँच साल का गैप है ना, तो कंपटीशन थोड़ी हाई हो सकती है। ओ बी सी दो सौ मान लो, गर्ल्स ऑल कैटेगरी एक सौ नब्बे मान लो, एस सी है एस सी एक सौ नब्बे मान लो, इस तरह से एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं बाद में बताऊंगा फिलहाल, ठीक है। तो आंसर की आपकी आ गई, यहाँ तक आप लोग समझे कि आंसर की आ गई, एक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको पता चल जाएगी। अब आपको क्या करना है, देखो रनिंग तो मैं कहूँगा आप लोग जिसकी भैया बिल्कुल फिजिकल बेकार है तो वो आज से भी तैयार कर सकता है, वरना अधिकतर क्या होता है एग्जाम डेट के बाद, एग्जाम पूरे होने के बाद सभी लोग रनिंग पे लग जाते हैं, ठीक। आंसर की में जो बहन भाई नहीं करते हैं, जिनका पेपर खराब हुआ था वो आंसर की देख चेक करते हैं, हाँ नंबर मेरे सही आए, आप भी रनिंग के लिए तैयारी करने लग जाते हैं। अब आप लोग रनिंग तैयार करने लगे, फिर आपके लिए मिलेगी एक डेट, रनिंग डेट, ठीक है ना, फिजिकल डेट से बोलते हैं डी वी पी एस टी। फिर डी वी और पी एस टी के लिए मिलेगी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल टेस्ट के लिए, ठीक है ना। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार रखने पड़ेंगे। वहाँ जब भी आपको जिस सेंटर पे आपका एक रिजल्ट आएगा, ठीक है ना, इसके बाद सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, चार नंबर पे आपका आएगा रिजल्ट। जब रिजल्ट आएगा कटाव आपके पहले ही जारी कर दी जाएगी एक दिन पहले। रिजल्ट में जिस, जिसके नाम फंसेंगे, ठीक है ना, उसका पाँच तारीख को यानी पाँचवें पॉइंट पे आपको डी वी पी एस टी के लिए बुलाया जाएगा। डी वी पी एस टी के लिए पाँचवें पॉइंट पर आपको बुलाया जाएगा कि भैया आपसे इस तारीख से आपका लखनऊ में या फिर सीतापुर में जिस तरह से आपका सेंटर पड़ेगा कि यहाँ पर आपका भैया डी वी पी एस टी है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल टेस्ट। आप लोग अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने आइए, ठीक। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद रनिंग होगी, और यह दोनों साथ में होगी। अभी इसको क्लियर करता हूँ, ठीक। और रिजल्ट में क्या होगा दोस्तों, मानो बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे वैकेंसी है, अब वो ढाई गुना भी पास कर सकते हैं, इंटू ढाई गुना या इंटू डेढ़ गुना भी पास कर सकते हैं, वो अपने ऊपर है जिस हिसाब से वो बुलाना चाहें, ठीक है। मेरे हिसाब से ढाई गुना बुलाएंगे तो तकरीबन एक लाख एक लाख पच्चीस हज़ार प्लस जाने वाले हैं इस बार, एक लाख तीस हज़ार के आसपास पास होने वाले हैं, एक लाख तीस हज़ार के आसपास पास होने वाले हैं कैंडिडेट्स, ठीक है ना। ये जाएंगे पहली मेरिट में और रनिंग के लिए, फिजिकल डी वी पी एस टी के लिए। अब यहाँ क्या होगा, आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया। हम लोगों के साथ जो हुआ दोस्तों, वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सात तारीख को हुआ, तो वहीं पर अगले दिन आठ या नौ को हमारी रनिंग करवा ली गई थी यहाँ पर। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली वैकेंसी में उसमें क्या हुआ, यहाँ पर गैप आपको पंद्रह बीस दिन का मिल गया, पंद्रह बीस दिन का गैप भी मिल गया, कोई दिक्कत नहीं हुई, ठीक। इस बार भी मुझे लग रहा है गैप दिया जाएगा आपको, पंद्रह बीस दिन का गैप दिया जाएगा, लेकिन आपको तैयार रहना पड़ेगा रनिंग के लिए, ठीक है, कि रनिंग कभी भी हो कोई दिक्कत नहीं। जब यहाँ पर आपको मानो रनिंग भी हो जाएगी, अब मैंने देखा कि यहाँ पर एक लाख तीस हजार पास किए गए, भर्ती है बावन हजार छह सौ निन्यानवे। आप यहाँ पे सीखोगे कि सेकंड मेरिट कब बनती है, ये तो फर्स्ट मेरिट की मैंने बात बता दी, सेकंड मेरिट की अगर आप बात पूछोगे कि सर सेकंड मेरिट कैसे बनती है, तो दोस्तों बावन हजार छह सौ निन्यानवे वैकेंसी है, एक लाख तीस हजार पास किए गए, ठीक। एक लाख तीस हजार में से रनिंग में कहूँ कि जैसे कि गर्ल्स की आठ हज़ार वैकेंसी है तो छः हज़ार ही रनिंग गर्ल्स पास कर पाई तो दो हज़ार पद खाली रह गए। इसी तरह हर एक कैटेगरी में आप लोग समझ सकते हो बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे की जगह सिर्फ चालीस हज़ार ही क्वालिफाई बंदा कर पाए फिजिकल, ठीक है ना। रनिंग को चालीस हज़ार क्वालिफाई कर पाए तो बारह हज़ार के लिए फिर डेढ़ गुना बुलाएंगे, यानी कि बारह दूनी तीस, बारह दूनी चौबीस और छः यानी कि तीस हज़ार लोग फिर से पास करेंगे। जब तीस हज़ार फिर से बुलाएंगे फिर रनिंग होगी, वो होगी सेकंड मेरिट। गर्ल्स में फिर नहीं मिल पाते हैं तो फिर थर्ड मेरिट लगती है। तो अधिकतर जो बॉयज़ में होती है वो सेकंड मेरिट और जो गर्ल्स में होती है वो दो या तीन मेरिटें लगती है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर आप लोग कंप्लीट होंगे। फिर क्या होगा ना, दो तीन मेरिटें जितनी भी आएंगी सभी लोग रनिंग के लिए कंप्लीट हो जाएंगे, इनके लिए इतना पद मिल जाएगा। इससे ज़्यादा मैं कह रहा रनिंग साठ हज़ार लोगों ने पास कर ली, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर आपके लिए एक लिस्ट जारी की जाएगी जिसमें सिलेक्टेड कटा सिलेक्टेड बंदे होंगे कि भैया ये लोग सिलेक्ट किए गए हैं किसके लिए, मेडिकल के लिए, ठीक है ना। यहाँ पर क्योंकि डायरेक्ट फिर मेडिकल के लिए सिलेक्ट किए जाएंगे दोस्तों, और मेडिकल के लिए कितने सिलेक्ट किए जाएंगे, जितने पास किए, जितनी वैकेंसी होगी सिर्फ उतने ही मेडिकल के लिए पास किए जाएंगे, ये चीज़ याद रखना आप लोग, ठीक है। मेडिकल के लिए जितने वैकेंसी होगी उतनी ही पास किए जाएंगे। इसीलिए एक कटाफ क्या होती है ना, मानो जो प्रथम कटाफ दो सौ दस नंबर गई है तो इसमें दो नंबर प्लस भी हो सकते हैं, दो नंबर माइनस भी हो सकते हैं। इसका रीजन ये होता है, जैसे गर्ल्स में क्या होता है, पहले एक सौ नब्बे चली गई, एक सौ नब्बे पे लड़कियां पर्याप्त नहीं मिल पाई, फिर एक सौ सत्तर लगाई फिर भी नहीं मिल पाई, तो डेढ़ सौ लगाई, तब हमको कंप्लीट मिल गई, ठीक है। तब यहाँ पर कटाफ क्या होती है ना, माइनस में जाती है, और जब बॉयज़ में रनिंग ज़्यादा कर जाते हैं तो प्लस में भी दो चार दस नंबर जा सकती है, ठीक है। मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाएगा, फिर मेडिकल के लिए एक शॉर्ट लिस्ट जारी कर दी जाएगी, फिर मेडिकल सभी का होगा, फिर एक फाइनल मेरिट आ जाएगी कि भैया हाँ आप सभी लोग सिलेक्टेड हो, ऑल the best, आप लोग आराम से ट्रेनिंग पर आ सकते हो। फिर उसके बाद क्या होगा दोस्तों, आपके लिए फिर ट्रेनिंग के लिए कैसे बुलाया जाता है, ट्रेनिंग पर आप लोग सोचो डायरेक्ट बुला लिया जाता है, मैं कहूँगा ना, आपका मेडिकल कंप्लीट हो जाएगा, समझो आपकी जॉब पक्की हो गई है, ठीक है। बाकी आपके लिए क्या किया जाएगा, फिर आपके लिए मेडिकल कंप्लीट होने के बाद आपको बता दिया जाएगा कि आप मेडिकल पास हो। अगर आप मेडिकल फेल होते हो तो रीमेडिकल की डेट मिल जाती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन आप लोग पहली बार में पास हो गए कोई ज़्यादा अच्छा रहता है, ठीक है। तब मेडिकल आप लोग पास हो गए, उसके बाद आपके लिए ज्वाइनिंग लेटर, आप लोग सोचे ज्वाइनिंग लेटर घर आता है क्या, पोस्ट ऑफिस डाकिया दे के आता है? भाई पुराने ज़माने के शोले मूवी ना है जो डाकिया देने आएगा और आपको लेटर भी ना मिलेगा इस ज़माने में, ठीक है ना। आपके पड़ोसी आप लोग जान रहे हो कैसे हैं, तो इस समय ऐसे तो मिलता नहीं है। तो आपको क्या करेंगे, सेंटर मानो ये सीतापुर है, यहाँ पर दो सौ बच्चों की ट्रेनिंग होनी है, तो दो सौ किसी भी सिटी से हैं उनको हम लोग कॉल करते हैं, कॉल करते हैं या व्हाट्सअप करते हैं, जो भी करते हैं, ठीक है ना। सबको बुलाते हैं यहाँ पर, ईमेल करते हैं, मैसेज करते हैं, सबको बुलाते हैं सेंटर पर। ज्वाइनिंग लेटर यहाँ से हम लोग देते हैं कि भैया लो अपना अपना ज्वाइनिंग लेटर, और दो, एक या दो दिन पहले ज्वाइनिंग लेटर देते हैं, दो दिन पहले मान के चलो ज्वाइनिंग लेटर देते हैं। जैसे मुझे तीस को दिया और एक को बुला लिया कि आपको एक से आपकी जे टी सी स्टार्ट है, एक से हमारी जे टी सी स्टार्ट हो गई आपकी, मानो आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल गया, फिर आपकी जे टी सी स्टार्ट हो गई। जे टी सी क्या होती है? ये आर टी सी से पहले होती है, यानी कि ट्रेनिंग आपकी स्टार्ट हो गई, यहाँ से आपके पैसे बनना स्टार्ट हो गए, सैलरी मिलना स्टार्ट हो गई। लेकिन जे टी सी तकरीबन एक मंथ चलती है, एक मंथ या बीस पच्चीस दिन भी हो सकती है। इसके बाद चलती है छः महीने की आर टी सी, जो बोली जाती है प्रॉपर ट्रेनिंग, ठीक है। छः महीने ट्रेनिंग के बाद आपके लिए पोस्टेड हो जाते हो। छः मंथ की जब ट्रेनिंग आप लोग कंप्लीट कर लेते हो, फिर आपके लिए पास आउट परेड हो जाती है, जिसे बोलते हैं हम लोग P O P, pass out parade, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोग कसम खिलाई जाती है कि हाँ आपसे आप लोग देश की रक्षा करोगे ईमानदारी पूर्वक, ठीक है। यहाँ पर आप लोग हो जाते हो पक्के। फिर जो सिविल होते हैं उनको जिला में भेज दिया जाता है, थानों में भेज दिया जाता है। जो पी एस सी होते हैं उनको बटालियन आवंटित की जाती है। दोस्तों जो महिलाएं होती हैं, आप सभी को पता है, आप लोग भी थाने पे जाओगे अभी, क्योंकि अभी पी एस सी में आप लोग नहीं आ रहे हो, पी एस सी में आप लोग बहुत जल्द आओगे फिलहाल, ठीक है ना। पी एस सी बटालियन तीन आपके लोगों के लिए तैयार हो रही है, ठीक है दोस्तों। फिलहाल I think कोई भी डाउट आपके मन में नहीं रहा होगा कि किस तरह से सिलेक्शन होता है, जो भी है सब कुछ यही है, आप लोग सब अच्छे से जान चुके हो कि हाँ सिलेक्शन प्रोसेस आपको अगर भर्ती तक का सफ़र चाहिए ना, जो आवेदन करोगे ना, आवेदन से अगर भर्ती आपके लिए चाहिए ना लास्ट तक जो आना है ना, ये जुनून अगर आपके अंदर है तो भैया तैयारी आज से ही करते रहना लगातार। जो आप छः महीने से कर रहे हो ना, कोई एहसान नहीं कर रहे हो, छः महीने से तैयारी कर रहे हो, एक साल से तैयारी कर रहे हो, भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हो यार, क्यों टेंशन ले रहे हो। जिस दिन भर्ती मिलेगी ना तो ये समय आप लोग सब भूल जाओगे कि मैंने कितनी तैयारी की। ये कहोगे कि हाँ आज हमको भर्ती तो मिली है, तकरीबन पच्चीस लाख फॉर्म पड़ेंगे, मजाक की बात नहीं है। पच्चीस लाख में आप लोगों को बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे के सपने पूरे होंगे, ये चीज़ अच्छे से सोच लेना। ये मत सोचना कि मैं छः महीने से तैयारी कर रहा तो हमने बहुत अच्छा कर लिया। आपसे भी बहन भाई है जो बहुत पहले से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना। अगर आज आप लोग तैयारी नहीं करोगे तो दूसरा है तैयारी जो कर रहा है भर्ती के लिए, ठीक है, वो आप मार ले जाएगा आपका हाथ। तो इसीलिए कहता हूँ सतर्क रहो, सावधान रहो, पढ़ाई करते हो लगातार, ठीक है ना। अगर आगे जाना है ना बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे में, तो इस बार कंपटीशन अच्छी होने वाली है, आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी बहुत अच्छे से। बाकी आप लोग सब पढ़ाई अच्छे से करते रहिए, all the best. I think आप लोग सब समझोगे सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना उन बहन भाइयों के लिए जो अभी तक यूपी पुलिस कांस्टेबल के बारे में कुछ भी नहीं जान रहे हैं, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।